हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar। और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं हर्षा इंजीनियरिंग्स के आईपीओ के 4 PM grey market update के ऊपर। सैटरडे का आज दिन है दोस्तों और मंडे के दिन इस आईपीओ की लिस्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। listing day strategy पर बात करेंगे। लिस्टिंग पर आप सभी को जिनको भी आईपीओ लगा है बड़ा गेन मिलता हुआ देखने को मिलेगा और उनको, उन लोगों को क्या करना चाहिए जिन लोगों के पास आईपीओ नहीं आया है पर वो उस आईपीओ में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, क्योंकि मार्केट्स में अगर अपन देखें तो तगड़ा फॉल आता हुआ देखने को मिल रहा है और जब भी मार्केट्स फॉल देते हैं तो आपको बहुत अच्छा मौका मिलता है जो हायर वैल्यूएशंस के स्टॉक होते हैं उनको चीपर प्राइस पर पकड़ना। तो डेफिनेटली दोस्तों जो भी बाय करना चाहते हैं काफ़ी अच्छा मार्केट है, इस मार्केट में ज़रूर आप हर्षा इंजीनियरिंग्स के आईपीओ पर आप खरीदारी का टाइम रख सकते हैं। वहीं अगर अपन बात करेंगे इस आईपीओ में कि आपको अल्टीमेटली कितना प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा, क्या आपका स्टॉप लॉस होगा इस आईपीओ के प्रति, सब कुछ इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर फॉरेन मार्केट्स की बात करें तो फॉरेन मार्केट्स का हाल आप देख सकते हैं, गिरावट का इंडिकेशन दे रहे हैं दोस्तों मार्केट्स, लेकिन मुझे लगता है सत्रह तीन सौ का जो लेवल है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको मार्केट ब्रीच नहीं करेगा। मंडे का I think so flattish note पर मार्केट में ओपनिंग हो सकती है। वहीं अगर अपन बात करें निफ्टी की, पिछले पांच दिनों में मात्र 140 पॉइंट्स का करेक्शन दिया है निफ्टी ने, लेकिन उसके बावजूद भी ग्रे मार्केट में एक ड्रास्टिक फॉल आता हुआ देखने को मिल रहा है। लगभग 238 की ग्रे मार्केट अभी 150 160 की रेंज में ट्रेड करती हुई देखने को मिल रही है, जो कि एक काफी बुरी बात है। और डेफिनेटली दोस्तों ये ग्रे मार्केट एक प्रेडिक्शन है, जस्ट कंपनी के वैल्यूएशंस काफी ज्यादा चीपर रेट्स पर आते हुए देखने को मिले थे और डेफिनेटली ये आईपीओ आपको सुपर हिट जाता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं अब अगर बात करें टाइम टेबल की तो सारे जो आप कह सकते हैं कि डिटेल्स थी वो अब खत्म होती हुई देखने को मिल रही है। 26 सिर्फ और सिर्फ एक ही डेट बचती हुई देखने को मिल रही है इस आईपीओ में, 26 September यानी मंडे का दिन, जिस दिन इसकी लिस्टिंग होने वाली है। और डेफिनेटली आप चैनल से जुड़े रहिएगा, संडे को भी मैं आपको फाइनल listing day strategy के ऊपर बता दूंगा। वहीं अब अगर बात करें हर्षा इंजीनियरिंग्स के ब्रीफ में अगर कंपनी के ऊपर पहचान करूं तो दोस्तों कंपनी लाजवाब है। 2010 में कंपनी का कामकाज शुरू हुआ था, 2022 में आकर कंपनी अपना आईपीओ लेकर आती है। लार्जेस्ट मैन्युफैक्चर है कंपनी प्रेसिजन बियरिंग केजेस के अंदर। एंड कंपनी का जो मेनली बिजनेस है वो दो सेक्टर्स में डिवाइडेड है। सबसे पहला इंजीनियरिंग बिजनेस, जहां पर कंपनी पॉलीमाइड, ब्रास, स्टील के आप कह सकते हैं कि बियरिंग केजेस बनाती हुई देखने को मिलती है, brass casting cages, bronze bushings करती हुई देखने को मिलती है। एंड दूसरा जो बिजनेस है वो कंपनी का सोलर ईपीसी बिजनेस है, रिन्यूएबल एनर्जी से, अ, सेक्टर से रिलेटेड कंपनी का बिजनेस है, जहां पर कंपनी सोलर फोटोवोल्टिक रिक्वायरमेंट्स पूरी करती है क्लाइंट्स की। वहीं अगर अपन बात करें कहां का कंपनी का कामकाज फैला हुआ है, 25 प्लस कंट्रीज में कंपनी का कामकाज फैला हुआ है। प्रॉफिटेबल ये वेंचर है, America, Europe, Asia, South America, Africa, ऐसी सारी जगहों पर कंपनी अपना कामकाज करती हुई देखने को मिलती है। और फाइनेंशियली कंपनी काफ़ी स्ट्रांग है।
करंट सिचुएशन की अगर बात करी जाए तो 91 करोड़ का प्रॉफिट दोस्तों मार्च क्वार्टर में कंपनी ने जनरेट किया है। 1339 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू रहता हुआ देखने को मिला है। ग्यारह करोड़ की कंपनी की एसेट्स होती हुई देखने को मिल रही है और कंपनी की जो नेटवर्थ है वो लगभग 530 करोड़ आती हुई देखने को मिल रही है। तो लाजवाब कंपनी है डेफिनेटली। आईपीओ जब लॉन्च हुआ था तो काफी तगड़ा सब्सक्रिप्शन मिलता हुआ देखने को मिला था, 75 टाइम से आईपीओ भरता हुआ देखने को मिला था। एंड फाइनली अब अगर ग्रे मार्केट की बात करें तो दोस्तों ग्रे मार्केट में फिर से फॉल आता हुआ देखने को मिल रहा है। वन फिफ्टी रुपीज दोस्तों ग्रे मार्केट आती हुई देखने को मिल रही है, लेकिन तीनों जो मैं वेबसाइट चेक करता हूं वहां पे डिफरेंस जरूर आता हुआ देखने को मिल रहा है। यहां पर आप नोट करके करके चलिए, एक सौ पचास रुपए ग्रे मार्केट है चित्तौड़गढ़ की वेबसाइट पर, और हाईएस्ट जो ग्रे मार्केट रहता हुआ देखने को मिला है वो लगभग दो सौ अड़तीस रुपए का है। और मेरा ये मानना है कि दो सौ रुपए प्लस में आपको ग्रे मार्केट मिलती हुई देखने को मिलेगी, यानी दो सौ रुपए प्लस तक का आपको लिस्टिंग के दिन फायदा होता हुआ देखने को मिलेगा पर शेयर। डेफिनेटली दोस्तों इतना तो मिनिमम आपको फायदा होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड अगर अपन बात करें पिछले तीन दिन की हिस्ट्री की तो एक सौ अस्सी रुपए थी इक्कीस तारीख को, उसके दिन बाईस तारीख को एक सौ सत्तर एंड करंटली एक सौ पचास। तो डेफिनेटली काफी तगड़ा फॉल ग्रे मार्केट में आता हुआ देखने को मिल रहा है, बट कोई घबराने की बात नहीं है क्योंकि जिस हिसाब से कंपनी का कामकाज है जरूर अगर आपको नीचे भी मिले तो मैं जरूर एडिशन की सलाह दूंगी। लॉन्ग टर्म के लिए आप जरूर इस आईपीओ को अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। मैं अगर दूसरी वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पर ग्रे मार्केट में दोस्तों चेंज आता हुआ देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं ट्वेंटी September का ग्रे मार्केट यहाँ पर जो दिखा रहा है वो लगभग वन सिक्सटी टू रुपीज से वन सिक्सटी सिक्स रुपीज आता हुआ देखने को मिल रहा है। डेफिनेटली यहाँ पर ग्रे मार्केट में एक चेंज आता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड जो थर्ड वेबसाइट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो ग्रे मार्केट दिखता हुआ आता हुआ देखने को मिल रहा है वो लगभग एक सौ साठ रुपए। तो अगर अपन ग्रे मार्केट का एवरेज ले तो दोस्तों लगभग अभी जो करंटली ग्रे मार्केट चल रहा है सेफर साइड पर अगर मैं आपको बताऊं तो वन सेवेंटी रुपीज से वन एट्टी रुपीज का भी ग्रे मार्केट चल रहा है। और अमूमन परसेंटेज वाइज अगर मैं आपको बताऊं तो लगभग दोस्तों इस ग्रे मार्केट के हिसाब से आपको पचपन परसेंट तक का मिनिमम फायदा जरूर होता हुआ देखने को मिलेगा, जो कि अप्रॉक्सीमेटली आठ हज़ार, आठ हज़ार से आठ हज़ार पाँच सौ रुपए के बीच में होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो इतना तो मिनिमम आपको फायदा होता हुआ देखने को मिल रहा है। बट अगर मेरी स्ट्रैटेजी की आपको बात बताऊं तो मुझे लगता है दोस्तों लगभग दो सौ दस रुपए से दो सौ तीस रुपए के बीच में इसका लिस्टिंग हो सकता है। जी हाँ, मैं आपको लिस्टिंग का बता रहा हूँ कि इतना फायदे में आपको लिस्टिंग होता सकता है पर शेयर की मैं बात कर रहा हूँ। डेफिनेटली दोस्तों इतना ही आईपीओ जरूर आपको दिखा सकता है और डेफिनेटली काफ़ी अच्छे वैल्यूएशंस पर कंपनी आती हुई देखने को मिली। और मेरा मानना है कि सेवेंटी परसेंट से सेवेंटी फाइव परसेंट के बीच में जरूर ये आपको आईपीओ लिस्टिंग दे सकता है। और डेफिनेटली इसके नीचे अगर मिलता हुआ देखने को मिले तो ज़रूर आप इस आईपीओ में एडिशन कर सकते हैं। कंपनी लाजवाब है, प्रॉफिटेबल बिजनेस है। आने वाले पाँच सालों में डेफिनेटली आपको एक मल्टी बैगर की तरह ये कंपनी कामकाज करती हुई देखने को मिलेगी। और डेफिनेटली जिसको भी आईपीओ लगाया एक लॉटरी लगती हुई देखने को मिली है। इतने बुरे मार्केट्स में भी अगर आप फायदा कमा के निकल रहे हैं इस आईपीओ में, डेफिनेटली ये काफी बढ़िया बात होती है। और जरूर जिनके पास भी आईपीओ नहीं आया, अगर दोस्तों सिक्सटी परसेंट की लिस्टिंग से नीचे आईपीओ खुले तो जरूर आप इसके अंदर खरीदारी करके चल सकते हो। डेफिनेटली जो स्टॉप लॉस होगा आपका वो लगभग पांच रुपए नीचे का होगा। अगर आपने मान लीजिए पाँच सौ पचास पर बाइंग करी, जी हाँ पाँच सौ पचास पर बाइंग करी तो आपका स्टॉप लॉस होगा पाँच सौ पैंतालीस, पांच।
रुपए का मार्जिन आप लेके चल सकते हैं, इससे ज़्यादा आपको लॉस भी नहीं होगा और डेफिनेटली आपके प्रॉफिट पर भी बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। सेम स्ट्रैटेजी दोस्तों जिनको भी अलॉटमेंट लगाया उनके लिए भी अप्लाई करते हो, क्योंकि दोस्तों डेफिनेटली अगर आपने लिस्टिंग गेन के हिसाब से लगाया है तो पाँच रुपए का स्टॉप लॉस आपको जरूर इस आईपीओ में लगाकर चलना चाहिए। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.